आज मैं बना रही हूँ बुंबई स्टाइल बड़ा पाओ आज जैपुर में अच्छी खासी बारिश हो रही थी तो बच्चों ने डिमांड की कि मम्मी आज बड़ा पाओ बना दोना तो मैंने सोचा चलो आज बच्चों की डिमांड पूरी कर देते हैं बड़ा पाओ बनाते हैं इसलिए मैंने सबसे पहले जो बड़ा पाओ में सबसे ज़्यादा डाली जाती है सबसे ज़्यादा फैमस है उसी को मैंने बनाया मैंने लिए मूफली एक कटोरी और इनको पैन में डालके दो से तीन सेकंड के लिए इस तरह से रोष्ट कर ली है इनको रोष्ट करने के बाद में मैं निकाल लूँगे एक बैतन में और इनके चिलके हटा लूँगे मिक्सी में डालने के बाद मैंने डाली है दो तीन कलिया लसन की थोड़ा सा डाला इसमें जीरा और एक चमच हम डालेंगे इसमें लाल मिर्ची आप चाहे तो कस्मेरी मिर्ची भी डाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो हम इसको पीस लेंगे इस त गड़ी पत्ते डाल के थोड़ा सा दरदरा पीस लूँगी इसको थोड़ा सा इसमें डाला है मैंने नमक और जीरा और इनको दरदरा ही पीस ना है मिक्सी की सायता से दरदरा पीस लो या फिर चोपर में दरदरा पीस लो कैसे भी दरदरा करना है अपन को ये और मैंने इसम में डाल लेने के बाद हम बूंज लेने के बाद में डाला मिर्ची अपनाऊ के जो अगर मश्क्शा के लान डाला कटाली मृर्ची इसे स्साह Keeping-ई-ग्षा रावरो brands, आदि अदि चंवह लाल मिर्ची आदे ज़ुपर, अदाध चंवह सिंगने शर्टा से ब्स भाहें इक ब्ड़ना, समुछ लाल मिर्ची मृटई और इसमें ठीक ही, भी तोरो में tips, इसमान भीन, भी करना पूल एक। अगर हम पानी डाल देते हैं तो इसमें गुठलिया भी पढ़ सकती है हमें गुठलिया बिल्कुल नहीं पढ़ने देनी है दीरे दीरे पानी डालते हुए और हमें इसका पेश्ट तयार करना है और इस तरह से आप देख सकते हैं कि चमच पे पीछे कितनी अच्छी कोटिंग आ रही है इसी तरह से आनी चाहिए और अब मैं आलू के पेड़े बना बना के रख लूँगी गोल गोल इस तरह से जब हम बना बना के रख लेंगे सबी आलू का और फिर हम साथ में ही इसमें डालते हुए तेल में डाल देंगे मैंने सारे आलू के इस तरह से बना लिया है गोल गोल और अब मैं इसको अंगलियों से एक बार और गोड को थोड़ा सा हीला लूँगी अच्छी तरह से मैस कर लूँगी और इस तरह से मैं इसको हाथ से ही डालूँगी आप चाहो तो इसको चम्मस से भी डाल सकते हो और मैं हाथ से ही डाल दूँगी अच्छी तरह से ड सबस्सक्राइब इक सबस्सक्राइब का अभयी अगैड़ को ये सबस्क्राइब करदे कुछ व Shield, सबस्क्राइब कराज सबस्क्राइबक आपके निए रखेंмотри पोटेल को परेंगे मिर्चy Catholic हमारे बढ़े पावपन के तयार है यह ओ zuаст होता है और एस तरह को हम अंदर हम बड़ा पाव बनाएंगे इनको चक्कु से इस तरह मैं कट कर लूंगी आप देख सकते हैं मैं इस तरह से कट कर लेना है हमें हैं कट करने के बाद अब इसमें डालूंगी मैंने जो मुफली की चटनी बनाई थी उसी को हमें इस तरह से डालना है बारिस के मोसम में बड़ा पाओ मिल जाए तो मज़े ही हो जाते हैं और बुम्बई में तो सबसे ज़्यादा बड़ा पाओ खाए जाते हैं और ये देखिए इस तरह से बड़ा पाओ की बन के तयार हैं हमारे बड़ा पाओ बन चुके हैं आप देख सकते हैं इस तरह से बड प्राव खाने कि लिए रे